I guess we are absolutely live. फटाफट से एक बार जल्दी से कंफर्म करो, जल्दी से, टाइम नहीं अपने पास, फटाफट से कंफर्म कर बताओ कि हमारा audio video video audio audio video video audio एकदम बेहतरीन तरीके से प्रॉपर है या नहीं है। जल्दी से जल्दी से मेरे को बताओ, ठीक है। Yes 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 yes, hello Shivam, hello Niyati, hello Abhi, hello Abhishek, hello Rajesh, hello Rishi. चलो ठीक है, सब कुछ प्रॉपर है क्या? All good, all good, all good. एक बार मैं कंफर्म कर लूं फटाफट से। यस, मेरे ख्याल से everything is good to go. ठीक है, तो सबसे पहले सर पेपर कैसा था, पेपर रिव्यू दो सर, पेपर रिव्यू। देखो मैं आपको सीधा सीधा बोलता हूं, पेपर हो गया, ठीक है, और पेपर डिफिकल्ट था, इजी था, क्या था, तो मैं ना आपके तसल्ली के लिए फटाफट से एक स्मॉल ओवरव्यू देता हूं आपको कि पेपर कैसा था, पेपर कहां से आया, क्या आया, ईसा ने क्या किया उसके अंदर, और फिर हम तुरंत एसएफएम की स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे, ठीक है। Hardly seven to eight ten minutes max video रखेंगे, उसके ऊपर अपन स्ट्रेच करने वाले नहीं है। So without wasting even a single moment, फटाफट से अपन पहले एफआर की थोड़ी थोड़ी बातें कर लेते हैं और फिर अपन जंप मार के कहां चले जाएंगे, एसएफएम के ऊपर चले जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले when I talk about FR, sir क्या पेपर लेंदी था? The answer is yes. और है ना, मैं आपको एक बात बोलता हूं सर, एफआर का पेपर होता ही लेंदी होने के लिए, ठीक है। You can't expect FR to be a paper जहां आप दो घंटे में या ढाई घंटे में कंप्लीट कर लो, it is going to be lengthy, ठीक है। तो आप बोलोगे सर मेरा तो थोड़ा छूट गया, भाई कोई चिंता वाली बात नहीं है। मैं ना जब आपको बोलता हूं कि सौ मार्क का अटेम्प्ट करना है, सौ मार्क का अटेम्प्ट करना है, तो आप एटलीस्ट मेरे सुनने से फटाफट लिखने की कोशिश करते हो। तो जिसने अपने मैक्सिमम कैपेसिटी में नॉर्मल सर्कमस्टेंस में सपोज आप अस्सी का अटेम्प्ट करते, अब मेरे पुश करने से अगर आपने पचासी नब्बे का भी अटेम्प्ट कर लिया, या सपोज नॉर्मल केस में आप सत्तर अटेम्प्ट करते, मेरे पुश करने से अगर आपने अस्सी पचासी भी अटेम्प्ट कर लिया, you are in a good position. कुछ बच्चों का पेपर कंप्लीट हुआ, कुछ का थोड़ा छूट गया, कुछ का थोड़ा सा ज्यादा छूट गया, चिंता वाली बात नहीं है, आपने अपना बेस्ट दिया ना, तो पेपर लेंदी था, उस लेंदी पेपर में उस तीन घंटे में आपने अपना बेस्ट देने का ट्राई किया ना लिखने का, दैट्स इट, ठीक है। सर क्या पेपर इजी था, क्या पेपर ट्रिकी था, या क्या पेपर टफ था? तो मैं ऐसा कहूंगा, देखो टफ कब होता है, जब बहुत सारे क्वेश्चन नए नए आते हैं अपने को समझता नहीं है, तो एग्जैक्टली अपन टफ नहीं कह सकते, लेकिन आप कह सकते हो कि ना कुछ क्वेश्चन ऐसे ना डायरेक्ट डायरेक्ट उठा के पूछ लिए, कुछ में इन्होंने ना वो किया, आ, क्या बोलते हैं, मर्ज किया, दो तीन क्वेश्चन को मर्ज वगैरह किया। बट मैं आपसे ये कहूंगा, देखो मैं ब्रैग नहीं कर रहा, लेकिन अगर जिसने जिस इंसान ने भी अच्छे से पढ़ाई की होगी उसके लिए पेपर मैनेजेबल जरूर होगा। आप ये नहीं कह सकते सर मेरे को एक भी क्वेश्चन नहीं आ रहा था, आप ऐसा नहीं कह सकते। अब, अब जिसने काफी बच्चों का मुझे रिप्लाई भी आ रहा है, सर आपने जो मैराथन करा ना, मैराथन, उसमें से भी काफी आ गया। देखो आपको पता है उसमें से आया था, सब आया था, सब अपना देखा हुआ था, ऐसा कुछ भी नहीं था कि नया था। हाँ कुछ जगह उन्होंने एक आधा जिसमें ट्रिकी पूछ लिया तो आप शायद कहां जाके फंस गए होंगे, बट ठीक है आपने अपना बेस्ट देने का ट्राई किया ना, दैट इज फाइन, ठीक है। चलो अब सबसे पहली बात करते हैं अभी फटाफट से आपको सारे क्वेश्चन कहां से दिखा देता हूं, ठीक है, और फिर एसएमएम पे जाते हैं अपन, टाइम पास नहीं करते ज्यादा। सबसे पहली बात क्वेश्चन वन है वन जीरो थ्री का था, मैंने बताया था मैराथन के अंदर वन जीरो थ्री से आएगा ही आएगा, और आ गया। सर क्या बहुत सारा नया क्वेश्चन पूछा गया? नहीं, उन्होंने ना दो तीन बड़े क्वेश्चन उनके पास है ना, उस एक एडजस्टमेंट यहां से उठाया, एक क्वेश्चन ऐसा उठाया और ऐसा करके पूछ लिया, तो कुछ भी नया एडजस्टमेंट नहीं था इसके अंदर। बट येस, थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन आपने किया, बेस्ट ट्राई किया, ठीक है, वेरी गुड। वन जीरो थ्री का क्वेश्चन था, नया नहीं था, ठीक है। ये जितने भी बड़े क्वेश्चन से एडजस्टमेंट मर्ज किया ना, सारे एडजस्टमेंट आपने डिस्कस किए हुए। उसके बाद था इंडेस वन का, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था जहां वो बोलता है बता दो करंट है कि नॉन करंट है, ठीक है। उसके बाद वन जीरो फाइव का ये क्वेश्चन भी मैंने आपको मैराथन में बताया था कि वन जीरो फाइव में एक ऐसा क्वेश्चन है जिधर अकाउंटेंट गलती वगैरह कर देता है, ठीक है, उसको वन जीरो फाइव में डालना नहीं चाहिए, बट ठीक है, तो ये भी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, इसमें कुछ भी नया नहीं था। उसके अलावा अपना था इंडेस वन वन फाइव का क्वेश्चन, एक क्वेश्चन था जो मेरे ख्याल से कुछ एक आध दो अटेम्प्ट पहले की आरटीपी वगैरह में आया था वन वन फाइव का, इसको भी मैंने मैराथन में करवाया था आपको, ठीक है। तो ये वन वन फाइव का वो वाला क्वेश्चन था, ठीक है, किसी से बना किसी से नहीं बना, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपका बनना ही चाहिए था, आपने अपना बेस्ट देने का ट्राई करना, just wanted to give you an overview का कहां से आया। वन वन सिक्स का नया नहीं था, पिछले आरटीपी एमटीपी वगैरह से पूछा गया था, ठीक है। उसके बाद एक और वन वन फाइव वाला क्वेश्चन था, एक एलिवेटर्स वाला एक क्वेश्चन होता है जहां अपन एलिवेटर्स पे इतना खर्चा किया उसका to the extent of cost he book कर सकते हैं, एलिवेटर का नाम कर दिया एयर कंडीशनर और वो आपको क्वेश्चन पूछ लिया, मेरे ख्याल से ये वाला वो क्वेश्चन था, बट ठीक है, अगेन अ मैनेजेबल क्वेश्चन। वन वन सिक्स में मतलब एकदम अपन एक्सपेक्ट कर रहे थे ना कि वहां ऐसा पूछेगा वैसा पूछेगा, ऐसा कुछ नहीं किया, ठीक है। उसके बाद फोर्टी वन का अगेन स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, मैं यही आपसे कह रहा हूं, पेपर लेंदी है, जैसे वन जीरो थ्री का एक क्वेश्चन था, वहां दो तीन क्वेश्चन मच के पूछ लिया, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि मेरा आउट ऑफ द बॉक्स था, आप ये नहीं कह सकते बहुत ईजी था, it was a balance between both. और CA Final के पेपर से आपको ये एक्सपेक्ट करना भी चाहिए कि आईसीएआई को थोड़ा तो हक है ना आपके लिए एक आध चीज तो कुछ ऊपर नीचे पूछने का, तो एक आध एडजस्टमेंट तो आपके लिए टफ करेगा ना, या थोड़ा सा आपको टेस्ट करने के लिए, राइट, ठीक है। तो बट वो मेरे को काफी बच्चे पूछते हैं सर यार थैंक यू आपने मैराथन करवाया, आपके एलडीआर वेलडीआर से आते हैं। अरे what is LDR? LDR is a combination of those questions जहां जहां अपने जितने भी अपन ने कंसेप्ट पढ़े वो सारे कंसेप्ट कवर करता है। एनीवेज, तो थ्री ए था अपना, फोर्टी वन से डायरेक्ट क्वेश्चन था। उसके बाद था बी सिक्सटीन, ये एट मार्क्स के लिए it is a little lengthy question, ठीक है, सिक्सटीन वाला क्वेश्चन, बट ये भी again straight forward simple direct question था, कुछ में कुछ भी नया इन्होंने किया नहीं था, ठीक है। वो रूफ वाला क्वेश्चन था जिधर ट्वेंटी फाइव परसेंट रूफ है, अपने बुक में थर्टी परसेंट होता है, यहाँ ट्वेंटी फाइव परसेंट कर दिया, ठीक है। उसके बाद उसके बाद यहाँ सी ट्वेंटी फोर, आधे लोग तो इंडेक्स छोड़ के जाते हैं रिलेटेड पार्टी, बट ठीक है, चार मार्क का छोटा सा क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिया गया था, ठीक है, तो जिसने किया रहेगा शाबाश। उसके बाद आपको याद है मैंने को मैराथन में पूछा था सर आपको क्या लगता है वन जीरो नाइन में से क्या आएगा, तो मैंने कहा था या तो इंप्लॉयर इंप्लॉय वाला आएगा या फिर compound financial instrument with transaction cost आएगा, तो इन्होंने इंप्लॉयर इंप्लॉय वाला पूछा, ठीक है। तो इंप्लॉयर इंप्लॉय वाला क्वेश्चन था, इसमें एक छोटा सा ये वाला एडजस्टमेंट था जहां काफी लोग शायद डर गए रहेंगे, इसका कुछ करना नहीं था, नॉर्मल था ये क्वेश्चन, ठीक है। तो वो देख के अगर तुमको थोड़ा लगा रहेगा तो चिंता वाली बात नहीं कि इंप्लॉय को कंपनी ने लोन दिया उसका अकाउंटिंग आपको करके देने का था। मेन ये फोर्टीन मार्क्स का इसलिए है क्योंकि इसमें एंट्रीज वगैरह आपको स्टार्ट से लेकर लास्ट तक पूछी है, ठीक है, मतलब start in the sense entries initial recognition, अच्छा डे फर्स्ट ईयर की पूछा, लेजर वगैरह पूछा है, तो लेजर की वजह से मे बी बोलेंगे लेजर कैसे बनाना है, अरे जनरल एंट्री जो बनाते हैं उसी का आपको लेजर बना के देना होता है, उसी इफेक्ट लेके, ठीक है। उसके बाद ये थोड़ा सा थियरी क्वेश्चन पूछ लिया, एक कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क का क्वेश्चन जहां बोलता है फेथफुल रिप्रेजेंटेशन का क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक वगैरह ये सब तुम इस पर ज्ञान दे के आओ, तो जिसका वो जो ज्ञान है अकाउंटिंग का वो अपने को दे के आने का था। इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग उन्होंने आपको एक छह मार्क का पूछा, तो या तो ये करना था या फिर ये करना था, तो दो, मतलब दोनों थियरी है, तो आप जो ज्ञान दे सको उसमें दे देना। उसके अलावा हाँ ये क्वेश्चन 108 मैं देखो ऑनेस्टली बोलूं as a faculty to see this question for 16 I was surprised. अब जहां उन्होंने लेंदी पेपर किया, यहां 16 मार्क का पूछ के कंपेंसेट कर लिया, बिकॉज ये क्वेश्चन करने में आधा घंटा नहीं लगता है। मैंने बोला था इसको 2 से 3 बार लिख के प्रैक्टिस कर लेने का, मैंने क्लास में बताया था, मैंने रिवीजन में बताया था, मैंने मैराथन के अंदर बताया था कि लिख के इसको 2-3 बार करोगे तो आपका काम बन जाता है। तो जिसने भी लिख के प्रैक्टिस की रहेगी वो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाया होगा। But for to see this for 16 marks it is little surprising, क्योंकि 8 मार्क्स 10 मार्क्स ठीक है, 16 मार्क्स का और उठा उठा के पूछा, इसमें नया नहीं था कुछ भी। एनीवेज उसके बाद ये अगेन एक छोटा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछा 37 के ऊपर, वो बोलता है हमको रिस्टोर वगैरह करके देना है, तो उसके ऊपर थोड़ा ज्ञान उनको देके आने का था। तो ज्ञान वाले क्वेश्चन में आप क्या है, अ, 4 में से 1 2 3 भी स्कोर कर लोगे तो बस हो जाता है। अच्छा काफी लोग ना इंडेक्स 16 का भी रेफरेंस दिया रहेगा डीकमीशनिंग वाली बात का, बट ठीक है आपने जो भी लिखा ना इट इज फाइन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 आ जाता है जहां Ind AS 10 events after the reporting period, adjusting non adjusting आपको बताना था, तो उस पर 5 केस, एक एक मार्क का ईच केस, ठीक है। अगेन यहाँ क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी हो जाता है क्योंकि 5 मार्क के लिए आप एक एक पैराग्राफ पढ़ते बैठोगे फिर थोड़ा लिखोगे तो अगेन इट कंज्यूम्स टाइम, तो इसलिए पेपर थोड़ा लेंदी हो गया, जहां थोड़ा सा, अ, कम वेटेज के लिए ज्यादा चीजें पूछ ली गई आपसे, ठीक है। आगे आ, उसके अलावा, अम, उसके अलावा और क्या पूछा, देखो मैंने ना, मैं मतलब ऐसे डिटेल में नहीं जा रहा हूँ कि आपका सोल्यूशन क्या होना चाहिए, कितने साल का बनाना है, क्या बनाना है, मैं उसके नहीं जा रहा हूँ। जैसे अभी किसने बोला सर, अ, वो उसमें वैसा करना था ना, मैं वो सब में नहीं जा रहा हूँ, ठीक है, I am not going to details, मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ कहाँ से आया। आपने कुछ क्वेश्चन मैनेज कर लिए होंगे, कुछ क्वेश्चन में आपने दिक्कत हुई रहेगी, जैसे वो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, उसमें एक आध एडजस्टमेंट आपको नया दिखा रहेगा, तो आपने उसमें थोड़ा ऊपर नीचे जो भी अपने हिसाब से किया किया ना, that is fine, that is important, किया ना अपने हिसाब से, अच्छा ट्राई किया ना आपने, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद अपना था बी वाला पार्ट जो 109 से उन्होंने पूछा था, पेरेंट सब्सिडरी वाला, मेरे को जहां तक दिख रहा है ऊपर ऊपर से। उसके बाद एक इंडेक्स 2 का एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था जो अपने इसके किताब के अंदर भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो वो आपको उसमें मतलब इन्वेंट्री की कॉस्ट आपको निकाल के देनी है, तो वो जितने भी खर्चे है वो आपको ऐड करना होता है जनरली। आगे उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन था 110 का, जहां आपके लॉस ऑफ कंट्रोल होगा डिस्पोजल में, तो आपको एंट्री वगैरह कैसे करनी है। तो अगेन टू कंक्लूड दिस, अगर अपन जाए एफआर के पेपर की बात करें तो मैं वापस से वही कहूंगा, पेपर ठीक है। देखो मैं ये बोलता हूं, यू शुड बी ना थैंकफुल टू गॉड। ऐसा तो पेपर नहीं पूछा ना जहां एक भी क्वेश्चन दिखा हुआ नहीं था, सब नए क्वेश्चन आए ना, सब नया, कुछ भी नहीं दिखा, ऐसा तो नहीं था ना। सो बी थैंकफुल, एक बार ऐसे ऊपर देखो बोलो थैंक यू भगवान, आपने ये तो डिसेंट दे दिया, ठीक है। मैं ये नहीं कहूंगा इट वाज वेरी ईजी, मैं ये नहीं कहूंगा it was very tough, it was somewhere between easy and tricky. कुछ क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड थे, फ्यू मतलब मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन मैं बोलूंगा ईजी थे, और कुछ question few of them were tricky, yes they were, ठीक है। And lengthy of course it was there, so don't worry, ठीक है, डोंट वरी। अपना जितना देखो, अपन कल के पहले क्या सोच रहे थे कि भगवान ठीक ठाक पेपर में निकाल दे तो मैं बस यार मेरे को दिला दे ऐसे मार्क्स में, मैं क्वेश्चन पेपर लिख पाऊँ। लिखा ना आपने, लिखा ना, बस दैट इज फाइन। अब आते हैं अपन एसएफएम के ऊपर। सबसे पहले ये बताओ, आ, काम होना। Sir thank you cause of a marathon paper अच्छा गया, बहुत शानदार, मैंने अपना पूरा बेस्ट दिया, आपने भी अपना पूरा बेस्ट दिया, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब ठीक हो ना आप लोग सब लोग, ठीक है, चिंता की बात नहीं है। अच्छा एक और चीज, अब देख लिया ना, अब सुन लिया ना मेरे को, अब जाके ये नहीं कि हर एक वीडियो में जाके देखूंगा जिसमें वो डिस्कस कर रहे हैं, वो हम एक एक आंसर निकालेंगे, दोस्तों से बात करेंगे, भाई खत्म। अब देख लिया ना, पेपर फाड़ के साइड में रख दो उसको, हो गया ना पेपर। अब मैं भी इसको हटा रहा हूं, मैं, मैं बात नहीं कर रहा हूं उसके बारे में, मैं उसको ऊपर खींच लेता हूं। अब मैं एफआर की बातें नहीं कर रहा हूं, हो गया अभी एफआर, ठीक है, कर लिया, हो गए मन की तसल्ली। आप इसलिए आए रहेंगे कि सर को सुनते सर क्या कहना चाहते, सुन, हो गई तसल्ली मन की। अब एफआर को डिस्कस करने के लिए एक सेकंड भी नहीं, अब मैं एफआर की बात नहीं कर रहा हूं, हो गया एफआर, ठीक है। आकाश सर ने मैराथन लिया, आकाश सर के मैराथन सब आया, आपने जो बोला वही आया, ठीक है सर, थोड़ा सा लेंदी था, थोड़ा डिफिकल्ट था, थोड़ा ट्रिकी था, जो भी है, आपने मेरी तारीफ कर दी, मुझे अच्छा लगा, आपने भी अपना बेस्ट देने का ट्राई किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, पेपर लेंदी था, थोड़ा छूट गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपने जितना अटेम्प्ट किया मुझे अच्छा लगा, हो गया, हटाओ उसको, हटाओ। अभी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में क्या आया, 103 में आ गया आया, ऑपरेटिंग सेगमेंट आया, हटाओ हटाओ, खत्म हो गया वो। अब आते हैं अपन एसएफएम के ऊपर, ठीक है। एसएफएम में सबसे पहले आपका आज का दिन है, आज के दिन में क्या करना है, देखो अगर आप जोश में हो, अच्छे जोश में हो, पॉजिटिव फील कर रहे हो, तो मैं तो जनरली बोलता हूं कि एक बिग टॉपिक उठा के खत्म कर दो, एक बिग टॉपिक और एक small topic. Sir what do you mean by big topic? मैं बोलूंगा अगर आप में हिम्मत है तो एक फॉरेक्स उठा के कंप्लीट कर लो और साथ में एक म्यूचुअल फंड ले लो, मैं ऐसा जनरली बोलता हूं, ठीक है। तो फॉरेक्स उठा लो, म्यूचुअल फंड कंप्लीट कर लो अगर हिम्मत है। अगर एकदम थोड़ा सा लो फील कर रहे हो, आपको लगता है नहीं नहीं सर मेरे को थोड़ा लो, लो सा फील हो रहा है, तो मैं बोलूंगा बिग टॉपिक में you can replace derivative also, portfolio कर लो। तुम समझ रहे हो ना बड़ा टॉपिक का मतलब क्या हो रहा है, ठीक है, और छोटा टॉपिक कर लो। फिर आप बोलोगे नहीं सर मैं लो फील कर रहा हूं, तो सारे छोटे छोटे उठा के कंप्लीट कर लो। वो आपका वैल्यूएशन हो गया, या फिर आपका मर्जर एक्विजिशन हो गया, या फिर आपका म्यूचुअल फंड हो गया, ये सब कर लो, ठीक है, ये कर लेना। तो आप अपना प्लान पे स्टिक रहो, आपके पास को ऑलरेडी प्लान रहेगा वो फॉलो करो, बट एक बड़ा एक छोटा आपका एक टारगेट आज का होना चाहिए, पहली चीज, बराबर। उसके अलावा, उसके अलावा सर थर्ड मे को क्या करेंगे हम, एसएम की थियोरी कब पढ़ेंगे? तो मैं बोलता हूं थर्ड मे पे रिमेनिंग प्रैक्टिकल चैप्टर्स कंप्लीट कर लो, जो भी आपका रिमेनिंग प्रैक्टिकल है, अच्छी सी नींद ले लो, बढ़िया देखो। और आज अगर आप ज्यादा टायर्ड फील कर रहे हो, ये करके सो जाओ फटाफट से, ठीक है। सुबह एकदम टाइम से उठो और सारे रिमेनिंग प्रैक्टिकल टॉपिक्स आप कंप्लीट कर लो, ठीक है, एकदम शानदार तरीके से आप इसको कंप्लीट कर लोगे, जितने भी रिमेनिंग टॉपिक आपके बच जाते हैं, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद क्या करना है आपको, उसके बाद आपको यह करना है कि फोर्थ मई को, फोर्थ मई को आपके पास एक बजे तक का समय होता है, चलो एक भी नहीं, कोई बच्चे बोलते हैं मैं बारह बजे तक ही पढ़ता हूं, ठीक है, तो अपने को कोई चिंता वाली बात नहीं है। तो जब अपन एक, एक या बारह बजे तक अपन पढ़ते हैं, तो उस केस में आप यहां उठाओगे एसएफएम की थियरी, ठीक है। मैं तो मैं जनरली क्या किया था पता है, मैंने एग्जाम के एक रात पहले ना, मैं उठा था सुबह, अ, मेरे ख्याल से चार या पांच बजे उठ गया था मैं, ठीक है। मैं यहां सो गया था तमीज से ग्या-, दस ग्यारह बजे, और मैं चार पांच बजे उठ गया था। और फिर मैंने पांच बजे से लेकर दस बजे तक या जो भी आपका तीन चार घंटा लगता है थियरी पढ़ने में, एक साथ मैंने थियरी निकाल दी थी सारी की सारी। उसके बाद आप समझ लो फॉर एग्जाम्पल आप सात से लेकर ग्यारह बजे तक थियरी पढ़ते हो, ठीक है। उसके बाद post eleven, sorry A M, A M, भाई पीएम क्या बोल रहे हो सर आप, ठीक है, इलेवन ए एम तक थियरी पढ़ते हो, तो पोस्ट इलेवन ए एम आपके बाय चांस कोई प्रैक्टिकल टॉपिक के कुछ क्वेश्चंस बच जाते हैं जिसमें आपको टाइम देने की जरूरत है, तो एक सवा घंटा आप यहाँ इन्वेस्ट कर देना। मतलब basically to plan with SFM strategy, बड़ा टॉपिक छोटा टॉपिक आज के दिन पे करोगे, रिमेनिंग प्रैक्टिकल आप कल कर लोगे और एग्जाम के दिन पे सुबह आप थियरी उठा देना, ठीक है, या तो ऐसा कर सकते हो। उसके अलावा आपका खुद का प्लान ऑलरेडी बना हुआ है वो करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके अलावा जब आप एसएफएम का पेपर लिखकर आओगे, मैं आपको पहले ही बता दूं, एसएफएम के पेपर के अंदर again don't have any expectations कि भगवान इजी पूछ भगवान डिफिकल्ट पूछ, मैं आपको वही बता रहा हूं, एसएफएम भी ऐसा ही होगा, काफी क्वेश्चन इजी हो गए, एक आध दो क्वेश्चन ट्रिकी हो गए, पेपर थोड़ा सा लेंदी लग सकता है। It is going to be the story of every practical chapter, every practical subject, to be honest. मैंने आपको कल भी जब वीडियो बनाया था मैंने कहा था दो क्वेश्चन आपको शायद ट्रिकी पूछ लेगा, है ना, बट दस क्वेश्चन जो आपको आते हैं उस पर फोकस करना है। आज के पेपर में भी यही करना था, जो आता है उस पर फोकस करना है, कल भी यही करना है, जो क्वेश्चन आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड दिख रहा है उस पर फोकस करना है, ऑडिट लॉ में भी यही करना है, जो स्ट्रेट फॉरवर्ड दिख रहा है उसी पर फोकस करना है। मैं यही आपको समझा रहा हूं, खेल इधर ही है। अपन क्या कर रहे हैं, वो एक क्वेश्चन है ना उसमें आईसीएआई ने कोई एडजस्टमेंट पूछ लिया नया, तो उसका डिस्कशन कर रहे हैं, वो हो गया वो, अरे क्या हो गया, वो पूछेगा ना, उसका हक है भाई, वो सीए का पेपर सेट कर रहा है, एक आध एडजस्टमेंट में नया नहीं पूछेगा क्या वो? तुमको जो स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा उस पर फोकस करना, तुम समझ रहे हो क्या? पहले भी इसलिए मैं तुमको गुस्सा कर दूंगा, ठीक है, अभी नाटक मत करना फालतू के, ठीक है। तो एसएफएम के पेपर के अंदर भी आपका टारगेट क्या रहना चाहिए, सौ मार्क का अटेम्प्ट करना है, मतलब करना है, कहानी खत्म। और फोकस ऑन इजी या straight forward questions first. There will be two three questions which will be new, there will be two three question which you might not be able to crack, एक आध ट्रिकी हो गया, बट जो बाकी दस बार बार क्वेश्चन है, टोटल ऐसे पांच मार्क छह मार्क आठ मार्क मिला मिला के सोलह से सत्रह क्वेश्चन आते हैं, जो दस मार्क दस क्वेश्चन इजी है उस पर फोकस करना है अपने को, तो यही होना चाहिए। सौ मार्क का attempt, focus on the easier question. SFM में आओगे, जो भी तुमको लगता है एसएफएम में आने के बाद तुरंत फिर ऑडिट पे शिफ्ट मार जाना, ठीक है। तो अभी ये बात रही एसएफएम की, प्लीज आपसे मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूं, हाथ जोड़ के, एसएफएम प्रैक्टिकल है, उसको रिवाइज करने में समय लगता है, एफआर की बातें बंद करो प्लीज, प्लीज मैं कह रहा हूं प्लीज, एफआर की बातें अब बंद, खत्म हो गया एफआर। आपका पेपर शानदार गया, बहुत खुशी हुई, ठीक गया, कोई दिक्कत नहीं, अच्छा अपन एसएफएम कवर करेंगे ना, क्या दिक्कत है उसके अंदर, एसएफएम में लाएंगे अपन एग्जेम्पशन, ठीक है। यस सर, एलडीआर में से बहुत कुछ आया, उसी में से आया, मुझे पता है, पूरा हर बार उसी में से आएगा, ठीक है, बट अब भूल जाओ एफआर को, अब प्लीज भूल जाओ एफआर को, ठीक है। तो प्लीज ध्यान रखना इस बात का। उसके अलावा वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करना और सब्सक्राइब करके रख लो, ठीक है, क्योंकि मैं हर पेपर के पहले आपको यही मोटिवेशन आके देने वाला हूं कि कैसा अटेम्प्ट करना है, उस पेपर को कैसे अप्रोच करना है अगले इसमें, और आपको भुलाने में हेल्प करूंगा। तो अगर आप मेरी बात मानोगे ना कि एफआर का डिस्कशन नहीं करोगे, तो एक काम करो, पेपर फाड़ो, डस्टबिन में डालो, या तो आधा घंटा रेस्ट कर लो, या एसएफएम पढ़ने पर लग जाओ, पेपर फाड़ो, फाड़ दो पेपर, कर लो, इतना कर लोगे मेरे लिए, इतना कर लोगे तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे, ठीक है। चलो thank you so much everyone for this session. अब मैं ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करने वाला, मैं जा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आपका टाइम भी बहुत कीमती है अभी से, तो जाओ फटाफट से। Thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all. शुभ रात्रि, uh, मतलब शुभ दिवस आपको पूरा दिन पे, और अच्छे से पूरा एस एफ एम में आतंक मचा दो, ठीक है। चलो तो thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all. Like कर देना और लाइक करने के साथ साथ सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you and best of luck for SFM paper and guys best of luck for a remaining paper as well. Okay चलो तो thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all. Chill करो, जैसा भी क्या चिल करो, पढ़ो।